आज की यह वीडियो महासंग्राम होने वाली है, जो भी हमारे BA 5th semester के छात्र हैं जिनकी परीक्षा जियोग्राफी यानी कि भूगोल की सेकंड पेपर होने वाला, उनके लिए वीडियो रामबाण होने वाली, क्योंकि लगभग लगभग प्रश्न जो आज की इस वीडियो से ही आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। यदि आप भूगोल सेकेंड पेपर की परीक्षा देने जा रहे हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत होने जा रहे हैं और बहुत टॉप लेवल के क्वेश्चन इसमें इंक्लूडेड हैं जो कि आपकी परीक्षा में हंड्रेड परसेंट उम्मीद है आएंगे ही आएंगे। ठीक है, आपका जो वर्ष है वो तृतीय यानी कि थर्ड ईयर है, सेमेस्टर आपका पंचम है, सब्जेक्ट भूगोल है और प्रश्न पत्र द्वितीय है जिसका नाम सुदूर संवेदन तथा जीआईसी के आधार। अब यहाँ पर भाई जितने भी क्वेश्चन होंगे वो सुदूर संवेदन तथा जीआईसी के से संबंधित होंगे। ठीक है, सुदूर संवेदन तथा जीआईसी, पहले सुदूर संवेदन और जीआईसी का मतलब समझ लीजिए, फिर आपको पूरे जारे सारे के सारे जो पूरे के पूरे आपके प्रश्न पत्र में क्वेश्चन है वो आपको पूरी तरह समझ में आ जाएंगे। ठीक है, तो सुदूर संवेदन का जो वैज्ञानिक पद्धति से जो इसके बारे में जानकारी दी गई या सुदूर संवेदन का वैज्ञानिक पद्धति से जो इसका तात्पर्य है सुदूर संवेदन का, वो यह है कि आप हवाई जहाज, हेलीकॉप्टर या फिर उपग्रहों या फिर किसी ऊंचे स्थान पे जाकर नीचे पृथ्वी की भूभाग की जो फोटो है कैप्चर लें और उसकी जानकारी ग्रहण करें कि कौन स्थान कहाँ पर है, कितने हेक्टेयर में फैला हुआ है और यहाँ पर समुद्र है, यहाँ पर इंसान रहते हैं, कहाँ पर क्या रहता है, उसी को हम सुदूर संवेदन कहेंगे। ठीक है, यानी कि दूर से जाके, यानी कि जैसे कि मान लीजिए कि आप हेलीकॉप्टर पर चढ़ गए, आपने कैमरा लिया, ठीक है, कैमरा लेकर नीचे के फोटो खींच रहे हैं आप लोग, ठीक है, कि भाई कहाँ पर कौन गांव है, कहाँ पर कौन शहर है, कहाँ पर कौन सी सड़कें हैं, कहाँ पर समुद्र है, कहाँ पर नदी है, इन सब की जानकारी आपने फ़ोटो लेकर कैप्चर किया। कैप्चर करने के बाद ध्यान से सुनेंगे, वो आपको स्टोर करना है। ठीक है, कहाँ पर स्टोर होगा अभी मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, ठीक है, वो बता रहा हूँ अभी आपको, लेकिन पहले आपको सुदूर का सिम-, सुदूर संवेदन का सिंपल सा मतलब यही है कि आप देखिए इसका परिभाषा इसी तरह आप सभी लिखेंगे कि वैज्ञानिक पद्धति से सुदूर संवेदन का तात्पर्य है कि हेलीकॉप्टर, हवाई जहाज या फिर उपग्रहों पे जाकर वहां से नीचे के जो पृथ्वी की जो चीज़ें हैं उनको फोटो कैप्चर करना, ये होता है सुदूर संवेदन। ठीक है, जीआईसी, जीआईसी का मतलब ये होता है कि जैसे कि मान लीजिए जो भी आपने ऊपर जाके फोटो कैप्चर की, ठीक है, तो एक ये कंप्यूटर सिस्टम होता है जीआईसी, ठीक है, ये एक कंप्यूटर सिस्टम होता है, ठीक है, जिसके माध्यम से जो भी फोटो कैप्चर की जाती हैं स्थानिक या फिर जहाँ जिस भी स्थान की, ठीक है, या जिस भी एरिया की, ओके, तो उनको ये स्टोर और स्टोर करने और उसको प्रोसेस करने का एक, एक प्रकार से हब होता है, केंद्र होता है। ठीक है, ये जी I S. अरे एकदम साफ शब्दों में बोले तो सुदूर संवेदन का काम है फोटो खींचना, ठीक है, बिना किसी को टच किए ऊपर से पृथ्वी की, और जीआईसी का काम है कि इन सभी को स्टोर करना स्थानिक, ठीक है, और प्लस कैप्चर करने के बाद उसको स्टोर करना और प्रोसेस करना और इसको अपने परमानेंटली उसको स्टोर रखना और उसका यूज करना, ये होता है जीआईसी का काम। ठीक है, सिंपल सी परिभाषा। अब पूरा का पूरा सिलेबस जो पूरे के पूरे क्वेश्चन इन्हीं दोनों पे आधारित है, आपको आगे पूरा समझ में आ जाएगा। पहला प्रश्न है कि कृषि एवं खाद्य सुरक्षा के बारे में बताइए, तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे कि रिमोटिक सेंसिंग, ठीक है, रिमोटिंग सेंसिंग का मतलब ही होता है सुदूर संवेदन। ठीक है, रिमोटिंग सेंसिंग को हिंदी में, ठीक है, हिंदी में ही बोलते हैं, ठीक है, सुदूर संवेदन, ठीक है। तो सूखे या कीट संक्रमण जैसे कृषि आपदाओं की भविष्यवाणी कर सकती है, जिससे शीघ्र हस्तक्षेप की अनुमति मिलती है। आपदा के बाद या कृषि भूमि को हुए नुकसान का आकलन कर सकता है, खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए बहुमूल्य डेटा प्रदान कर सकता है। मतलब कि रिमोट जो सेंसिंग है, ये मान लीजिए कि कोई आपके, ठीक है, आपदा आ गई, ठीक है, बारिश हो गई या फिर ज़्यादा बाढ़ आ गई या फिर ज़्यादा, ठीक है, ठंडक पड़ने लगी, आपकी जो फसल है वो नष्ट हो गई, ठीक है। तो रिमोट सेंसिंग के माध्यम से पता लगाया जा सकता है कि कितने एरिया में ये जो नुकसान हुआ है और इसका जो है वो ज़्यादातर किस वजह से नुकसान हुआ और इसका क्या सलूशन है, ठीक है। तो ये पता लगाया जा सकता है रिमोट सेंसिंग के माध्यम से, ठीक है। ये है रिमोट सेंसिंग एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक उपकरण ही है, जैसे कि मैंने आपको बता ही रखा है कि फोटो कैप्चर किया जाता है तब आपको पता चलता है कि भाई कहाँ पर क्या कैसे नुकसान हुआ है, किस वजह से हुआ है, ठीक है। उसके बाद जल संसाधन प्रबंधन, आपदा परिदृश्य में जल संसाधनों का प्रबंधन महत्वपूर्ण हो जाता है। रिमोट सेंसिंग अतिप्रवाह को रोकने या कमी का पता लगाने के लिए बांधों और जलाशयों में जल स्तर की निगरानी कर सकती है या किसी आपदा के बाद जल प्रदूषण के क्षेत्रों में पहचान भी कर सकती है कि किस वजह से हुआ, कहाँ कहाँ पर हुआ, ठीक है, आसान आसानी तरीका पे, ठीक है। तो ये किया जा सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार आप जल संसाधन प्रबंधन के, ठीक है, के बारे में लिखेंगे। यहाँ पर रिमोट सेंसिंग का क्या यूज है। वन अग्नि प्रबंधन, ठीक है, तो जंगल की आग प्रबंधन में रिमोट सेंसिंग बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यह शुरुआती चरणों में आग का पता लगा सकता है और उनके प्रसार की निगरानी कर सकता है, जिससे अग्निशमन, ठीक है, प्रयासों को अधिक प्रभावी ढंग से समन्वित करने में मदद मिलती है। यह आग लगाने के बाद, ठीक है, आग लगने के बाद नुकसान का आकलन भी कर सकता है, रिकवरी और, ठीक है, पुनर्नवीनीकरण योजना में भी सहायता कर सकता है। मान लीजिए कि कोई एरिया है, मान लीजिए जंगल है, ठीक है, उसमें आग लग गई। आग लग लगने के बाद क्या होता है कि आपको ये नहीं पता चलेगा कहाँ पे आग लगी, कितने हेक्टेयर में फैली हुई है, कितनी जगह तक फैली हुई है और कहाँ तक आगे जा सकती है। तो एक इंसान एक स्थान से कितनी दूर तक देख सकता है? नहीं देख सकता, मतलब कि एक लिमिटेड देख सकता है, एक ही डायरेक्शन में तो देख सकता है, एक दिशा में देख सकता है। लेकिन रिमोट सेंसिंग के माध्यम से जो कि ऊपर, ठीक है, हेलीकॉप्टर से, हवाई जहाज के माध्यम से, ठीक है, और कुछ इलेक्ट्रॉनिक पुर्जों के माध्यम से ये ऊपर चला जाता है। ऊपर से ये पता लगाता है कि भैया किस एरिया से शुरुआत हुई और ये आग जो है वो कहाँ तक, ठीक है, फैली हुई है और किस प्रक्रिया के द्वारा इसको कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है। और उसके बाद उसका सलूशन भी है कि मान लीजिए कि उसका पुनर्निर्माण कैसे किया जा सकता है, मान लीजिए जो पेड़ पौधे नष्ट हो गए उन पुनर्निर्माण उनका कैसे हो सकता है, रिकवरी कैसे हो सकती है, उसका भी ये योजना में ये सब सहायता करता है। क्या क्या सहायता करता है आपका जो ये रिमोट सेंसिंग यानी कि सुदूर संवेदन है, ठीक है। इसी तरह आप लिखेंगे भूस्खलन के बारे में, भूस्खलन प्रबंधन ये भी सेम उसी तरह है, ठीक है, इसमें भी बहुत बड़ा योगदान है, ठीक है, रिमोट सेंसिंग का ये भी आप लोग तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला तटीय प्रबंधन है। तटीय प्रबंधन में ये होता है कि, ठीक है, तटीय तटीय क्षेत्र प्रबंधन में तटीय क्षेत्र में अक्सर चक्रवात जो होते हैं, सुनामी है और समुद्र यानी प्राकृतिक आपदाएं के जो स्तर इसमें वृद्धि जैसी आपदाओं का खतरा अधिक रहता है, ज़्यादा रहता है, ठीक है। रिमोट सेंसिंग खतरे के शुरुआती संकेतों के लिए इन क्षेत्रों की निगरानी कर सकती है। भैया निगरानी मतलब कि संकेत बता सकते कि हाँ इस एरिया में ये होने वाला, जैसे कि आप लोग कभी देखते नहीं कि मानसून का पता आप लोगों को न्यूज़ देखते हैं तो उसमें बता देता है कि भैया कि ये बारिश है और ये तूफान है, बहुत तेज़ी से ये आपके जो शहर है उत्तर प्रदेश, राजस्थान या किसी भी शहर में ये आ रहा है और जल्द ही आपके शहर में, आपके गांव में, कस्बे में भी आ सकता है। तो वो किस माध्यम से पता लगाया जाता है? यही रिमोट सेंसिंग के माध्यम से पता लगाया जा सकता है, ठीक है। जैसे कि बहुत लोग कहते हैं ना कि ए, बताइए कि मान लीजिए आज, आज मान लीजिए कि दिसंबर है, ठीक है, दिसंबर मंथ चल रहा है, ठीक है, तो दिसंबर के लास्ट तक बारिश होगी या फिर नहीं होगी, ये आपको दो चार छः दिन पहले रेडियो में, टेलीविज़न में आपको जानकारी मिलती रहती है, ठीक है ना। वो एक रिमोट सेंसिंग के ही माध्यम से मिलती रहती है, ठीक है, इससे पता लगाया जाता है। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर तैयार कर लेंगे, सभी क्षेत्र में इसका बहुत ज़्यादा योगदान है, आप तैयार कर लेंगे, ठीक है। अब अगला प्रश्न है कि भौगोलिक सूचना तंत्र, भौगोलिक सूचना तंत्र की अभिकल्पना बताइए, यानी कि भौगोलिक जो सूचना तंत्र है जिसको बोलते हैं जी आई एस, ठीक है, तो जी आई एस के बारे में आपको बताना है। तो अनेक हार्डवेयर एवं सॉफ्टवेयर में जी आई सी के लिए प्रयुक्त तो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का चयन किया जाता है। जी आई सी के प्रयोग की अग्र प्रकार से अभिकल्पना की जा सकती है, ठीक है। अब ये हार्डवेयर सॉफ्टवेयर आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। हार्डवेयर वो होता है जिसको हम फिजिकली टच कर सकते हैं, ठीक है। सॉफ्टवेयर वो होता है जिसको हम टच नहीं कर सकते, सिर्फ फील कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि आपने मोबाइल ले रखा है, आपका मोबाइल इतना बड़ा है, ठीक है, तो मोबाइल का जो कवर है आप उसे टच कर पा रहे हैं, ठीक है, टच कर पा रहे हैं ना, छू पा रहे हैं, महसूस मतलब कि आपको टच कर रहे हैं ना कि भाई ये कवर है, आप फ़ोन को भी टच कर पा रहे हैं, ठीक है, और आपके जो ग्लाफ लगा उसको भी टच कर पा रहे हैं, या फिर आपके मोबाइल में सिम है उसको भी आप टच कर पा रहे हैं। लेकिन क्या जो व्हाट्सअप है या फेसबुक है उसको आप टच कर पा रहे हैं? टच का मतलब ये नहीं कि उसका भाई हाँ क्लिक तो कर रहे हैं वो बात, लेकिन उसको फील कर पा रहे हैं आप, मतलब उसको फील ही तो कर पा रहे हैं, उसको टच तो नहीं कर पा रहे हैं आप, ठीक है, फिजिकली रूप में, ठीक है। उसको आप व्हाट्सअप को उठाकर मान लीजिए कि मान लीजिए कि एग्जाम्पल के रूप में आपका घर है और आपके पास घर के पास सड़क है, तो आप देखिए तो व्हाट्सअप को उठाकर आप सड़क पे थोड़ी निकाल के रख सकते हैं, नहीं रख सकते ना, लेकिन मोबाइल को आप उठा के सड़क पे रख सकते हैं आप अपने घर से। तो जो चीज़ें ये आपका हो गया सॉफ्टवेयर, जो आपका व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो आप चलाते हैं, ये आपका सॉफ्टवेयर हो गया। और जो जिसको हम फिजिकली टच कर सकते हैं जैसे कि मोबाइल, सिम, कवर, ये आपका हो गया हार्डवेयर। तो सिंपल सा आप लोग समझ गए होंगे आई होप, और आप लोग काफ़ी स्मार्ट हैं, इतना बताने के बाद आप समझ ही होंगे, ठीक है। फिर से बता दूं, मोबाइल है, मोबाइल आपका हार्डवेयर हो गया, कवर आपका हार्डवेयर हो गया, सिम आपकी हार्डवेयर हो गई, ठीक है, ये आपका हार्डवेयर जिसको आप लोग टच कर पा रहे हैं और कहीं एक स्थान से दूसरे स्थान रख पा रहे हैं, ठीक है।
लेकिन जो सॉफ्टवेयर फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और बहुत सारे जो सॉफ्टवेयर होते हैं, इनको सब आप फेल कर सकते हैं, ठीक है, और इनको आप लोग सिर्फ महसूस कर सकते हैं, ठीक है। इनको आप मान लीजिए आप चाहें कि लाओ इसको हम उठा के व्हाट्सएप को उठा के हम लाओ फेंक दें कहीं उठाकर, ठीक है, या फिर हमारे मोबाइल में तो इसको उठा के हम निकाल कर रख दें सड़क पे, ठीक है, या फिर घर के बाहर, या फिर कहीं के दूसरे शहर में, तो रख पाएंगे? नहीं रख पाएंगे। लेकिन मोबाइल को आप चाहे यहाँ पर रख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका मोबाइल एक तरीके से हो गया हार्डवेयर, उसमें जो अंदर है फेसबुक व्हाट्सअप है वो हो गया सॉफ्टवेयर, ठीक है। बहुत अच्छी परिभाषा आपने आपको प्रस्तुत की, I hope समझ गए होंगे, ठीक है। यही दोनों काम होता है जी I S का, ठीक है। जी I S के अंतर्गत यही होता है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के जो डेटा होता है कैप्चर किया जाता है, प्रोसेस किया जाता है, ठीक है, और उनको आगे बढ़ाया जाता है। तो उसी प्रकार की पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई, आप लोग पढ़ लेंगे, ठीक है। और रिमोट सेंसिंग की सीमाएं बताइए, तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इनकी मतलब कि कहाँ तक लिमिट है रिमोट सेंसिंग की, ठीक है। तो रिमोट सेंसिंग ने पूरी तरह से ज़मीन अर्थ, ठीक है, आधारित सर्वेक्षण विधियों को प्रतिस्थापित नहीं किया है, इसकी कुछ सीमाएं होती हैं, मतलब कि ज़मीन जहाँ तक है वहाँ तक अभी पूरे तक ये तो रिमोट सेंसिंग नहीं कवर पाया है, कवर कर पाया है, लेकिन ये काफ़ी हद तक जो पृथ्वी है वहाँ की जो एरिया है, पृथ्वी जो मतलब कि जहाँ पर ज़रूरतें हैं वहाँ तक इन्होंने रिमोट सेंसिंग के माध्यम से कवर किया गया है, ठीक है। अगला कि डेटा संग्रह और डेटा खरीद की लागत, डेटा संग्रह और डेटा खरीद की लागत और डेटा विश्लेषण और व्याख्या के साथ समस्याएं, सभी मौसम क्षमता के साथ समस्याएं, क्योंकि कुछ सेंसर क्लाउड के माध्यम से देख नहीं सकते हैं, मतलब कि जब मान लीजिए बदली हो जाती है, ठीक है, या फिर बादल ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक, मौसम गड़बड़ हो जाता है, तब उनके माध्यम से नहीं देखा जा सकता रिमोट सेंसिंग के माध्यम से, ठीक है। कुछ कुछ हद तक देखा जा सकता है, बिल्कुल क्लियर नहीं देखा जा सकता, ठीक है। तो आप ये हैं कुछ रिमोट सेंसिंग की सीमाएं, यहाँ तक ही लिमिट रहता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिमोट सेंसिंग के अनुप्रयोग बताइए। तो कई सारे अनुप्रयोग हैं जिनके बारे में आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। उपग्रह और विमानों पर कैमरे पृथ्वी की सतह पर बड़े क्षेत्रों की छवियां लेते हैं, जिससे हम ज़मीन पर खड़े होकर जित, जितना देख सकते हैं उससे कई अधिक देखने की इजाज़त देती है, ठीक है। जहाज़ों पर सोनार, ठीक है, सोनार सिस्टम समुद्र के नीचे यात्रा किए बिना ही समुद्र तल की छवियों को देखने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। उपग्रह पर कैमरे का उपयोग महासागरों में तापमान परिवर्तन की छवियों को बनाने के लिए किया जाता है। बड़े जंगल की आग को अंतरिक्ष से मैप किया जा सकता है, जिससे रेंजरों को ज़मीन से कई ज़्यादा बड़ा क्षेत्र देखने की अनुमति मिलती है, ठीक है। एक तरीके से ड्रोन आपने देखा नहीं है तो ड्रोन आपका पूरा एरिया कवर कर लेता है। जो आप लोग शादी ब्याह में या फिर ऐसे ड्रोन देखे होंगे, कैमरा ड्रोन जो उड़ता नहीं है, शादी ब्याह में रहता है ड्रोन कैमरा, ऊपर जाता फिर आप लोगों के नीचे की फोटो कवर हो जाती है एरिया की, तो आप लोग देखते हैं कि कितना एरिया कवर कर लेता है। लेकिन एक जो सिंपल मोबाइल डीएसएलआर मतलब सिंपल मोबाइल होता है फिर कैमरा होता है, वो एक ही स्थान पे मतलब एक ही डायरेक्शन में वो कवर कर पाता कोई चीज़, ठीक है। तो इस प्रकार आप समझ लीजिए रिमोट सेंसिंग को, और रिमोट सेंसिंग का बहुत बड़ा उदाहरण कैमरा है, ठीक है, जो कि बिना टच किए हुए उसकी जो आकृति है, उसकी जो छवि है, उसकी उस चीज़ को ले लेता, मतलब कैप्चर कर लेता बिना टच किए, ठीक है।
भौगोलिक सूचना तंत्र के उद्देश्य, ये भी काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ठीक है, ये भी आप लोग तैयार कर लेंगे, ओके। अगला क्वेश्चन है कि भौगोलिक सूचना तंत्र के क्षेत्र की विशेषताएं बताइए, ये फिर हो सकता है क्वेश्चन आ जाए भौगोलिक सूचना तंत्र का क्षेत्र बताइए, ठीक है, तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न, इसको भी तैयार कर लेंगे, ठीक है। सभी क्वेश्चन आपके, ठीक है, जी I S और रिमोट सेंसिंग से जुड़े हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। प्रकाशीय संवेदक किसे कहते हैं, ये भी महत्वपूर्ण, इसको भी आप तैयार कर लेंगे, ठीक है। हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा दे रहे हैं, बाकी हमने आपको एकदम परिभाषा बता दी है, बाकी सभी उसी से संबंधित क्वेश्चन होंगे, बस आपको थोड़ा ध्यान देना है बस, ठीक है। फोटोग्राफिक बिंब के लाभ बताइए। तो फोटोग्राफिक बिंब में कंप्यूटर पर अंकीय बिंब की तुलना में धरातलीय विभेदन उत्तम एवं अधिक होता है। फोटोग्राफिक बिंब में धरातलीय आकृतियों का पुनर्निर्माण, ठीक है, ज्यामितीय दृष्टि से उपयुक्त होता है। फोटोग्राफिक बिंब बृहद पैमाने पर बड़े क्षेत्र को दर्शाती हैं, ठीक है। और ग्राफिक फिल्म को अंकीयकरण, ठीक है, के द्वारा अंकीय बिंब को फिल्म अंकन के द्वारा फोटोग्राफिक बिंब में परिवर्तन किया जा सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार कुछ इसके फोटोग्राफिक बिंब के लाभ है जो कि आप लिख सकते हैं। कोई ये वाला इतना महत्वपूर्ण नहीं, लेकिन परीक्षा में आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, क्योंकि कभी कदार आ जाता है तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। जो ज़्यादा खास क्वेश्चन है उसको मैं आपको इन्फॉर्मेशन कर ही दे रहा हूँ, तो उनको जरूर तैयार कर लें। जैसे ये क्वेश्चन की छत के आकलन, ठीक है, छत के आकलन के रिमोट सेंसिंग की भूमिका बताइए, आपदा कार्यों में खोज बचाव में रिमोट सेंसिंग क्या योगदान है, क्या भूमिका है, तो बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन जरूर तैयार कर लेंगे दोनों के बारे में, ठीक है। अगला है कि मानचित्र में रिमोट सेंसिंग का एक अमूल्य उपकरण स्पष्ट कीजिए, ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन, हाई लेवल का, इसको भी तैयार कर लेंगे, ठीक है। मौसम के पुनर्नुमान में रिमोट सेंसिंग और आपातकालीन प्रक्रियाओं में रिमोट सेंसिंग का क्या योगदान है, ये भी महत्वपूर्ण दोनों को दोनों क्वेश्चन है, उत्तर आपके समस्त तैयार कर लेंगे, ठीक है। और अगला प्रस्तुत होने जा रहा भैया जीआईसी में नक्श में में लेयर का क्या अर्थ है, जीआईसी में लेयर का क्या अर्थ है, इसका क्या लाभ है, इसके बारे में बताइए, इसके बारे में भी पढ़ लेंगे, ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम के लिए। देखिए भाई, हम आपको मोस्ट मेन, हम आपको जो मेन चीज़ थी वो मैंने आपको समझा दिया, बस उससे संबंधित क्वेश्चन है, बाकी मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट करा दे रहा हूँ, उसको तैयार कर लेंगे, क्योंकि भाई ज़्यादा समय समय नहीं हो पाता हमारे पास कि हम एक एक क्वेश्चन को अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएँ, उसके लिए सॉरी, लेकिन हमने एकदम अच्छी परिभाषा, एकदम सिंपल परिभाषा प्रस्तुत की है, जो कि आप बिना मतलब कि सोचे समझे, मतलब एक दो बार वीडियो देख लीजिए और एक दो बार क्वेश्चन का उत्तर पढ़ लीजिए, आप आसानी से समझ जाएंगे, ठीक है, उत्तर के बारे में, ठीक है। ये वाला इतना महत्वपूर्ण है, इसको इग्नोर कर सकते हैं। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश किस अक्षांश व देशात, ठीक है, देशांतर के मध्य स्थित है, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको तो तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि अस्थानिक विभेदन और वर्ण क्रमणीय विभेदन, ये इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। अगला महत्वपूर्ण है कि आपदा प्रबंधन के रिमोट सेंसर का पूर्व चेतावनी संबंधित प्रयोग, ये तैयार कर लीजिएगा। जीआईसी के बहुत सारे लाभ, इसको जरूर तैयार करके जाएंगे। जीआईसी का लाभ बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है। जीआईसी के कई सारे लाभ है, जैसे कि पहला है कि कम लागत और समय में कार्य पूर्ण किया जा सकता है, चित्रों के साथ एक बड़े क्षेत्र के नक्शे को तैयार किया जा सकता है, ठीक है। मैं देखिए कोई चीज़ होती है कि नाम लिखा होता है, जैसे कि मान लीजिए कि जैसे कि मान लीजिए नाम है, देखिए नाम हो गया लखनऊ हो गया, दिल्ली हो गया, ठीक है, मुंबई हो गया, ठीक है, नंबर दो नंबर तीन, ठीक है, अहमदाबाद हो गया, ठीक है, अहमदाबाद हो गया और वाराणसी हो गया, ठीक है, और आपका मान लीजिए कि ठीक है, अमृतसर हो गया, ठीक है, पंजाब हो गया, राजस्थान हो गया, ठीक है। तो इन सभी की आप कभी कभी होता ना कि इनका सब नाम ही लिख पाते ना, ठीक है, नाम लिख पाते भैया ये वाला ये स्थान है, ये वाला ये स्थान है भैया, दिल्ली है दिल्ली का नाम लिख दिया, फरीदाबाद है फरीदाबाद लिख दिया, हरियाणा है हरियाणा लिख दिया, पंजाब है पंजाब लिख दिया, दिल्ली है दिल्ली लिख दिया, मुंबई मुंबई लिख दिया। लेकिन इनको जैसे कि मान लीजिए उत्तर प्रदेश की एक फ़ोटो ले लीजिए, उसके नीचे लिख दिया जाए उत्तर प्रदेश है ये, ठीक है, बस वही हो गया जीआईएस, मतलब कि फोटो के साथ साथ उसका नाम, बस यही हो गया जीआईसी का प्रमुख लाभ, एक बहुत बड़ा। तो इसी तरह और भी बहुत सारे लाभ हैं, ठीक है, जो कि आपको पढ़ लेना, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है। दूर दूर ठीक है, दूर संवेदन के लाभ, ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन, इन दोनों प्रश्न को जरूर तैयार करके जाएंगे, ठीक है। या किसी बड़े यंत्र का, ठीक है, विहंगम, ठीक है, विहंगम दृश्य प्रस्तुत करता है, ठीक है, किसी बड़ा यंत्र है उसका विहंगम दृश्य प्रस्तुत करता है। और दूसरा है कि यह समय आधार रेखा व विश्वसनीय तथा वास्तविक अथवा लगभग वास्तविक सूचनाएं प्रदान कर सकता है, मतलब एग्जैक्ट एक तरीके से बोल सकते हैं कि जो है सेम वैसे ही दिखाता है, ठीक है, नाइन्टी नाइन परसेंट, ओके। बाकी कोई चीज़ मान लीजिए कि बहुत आपको यहाँ पे छोटे दिख रहे तो उसको जूम करके बड़ा देखा जा सकता है, कोई चीज़ बहुत बड़ा दिख रहा है तो उसको छोटा करके भी देखा जा सकता है। तो ये सब होते हैं दूर संवेदन में, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए बहुत बड़ा एग्जाम्पल है कैमरा, कैमरा, ठीक है, या फिर आपका मोबाइल, ठीक है। आप लोग क्या करते हैं कि कोई इंसान खड़ा तो उसको दूर से खींचेंगे, तो भैया जैसे कि आपके पास मान लीजिए मोबाइल है और कोई इंसान खड़ा है, ठीक है, और मान लीजिए कि आपसे दो चार कदम दूर है, अगर आप चाहें तो उसको जूम करके, जूम करके आप चाहें तो उसकी पूरी की पूरी फोटो मतलब कि फेस ही फेस लग सकते हैं, और चाहे उसको जूम इन करके मतलब कि जूम है वो कम करके नॉर्मली करके दो चार कदम पे तो उसकी फ़ोटो करेंगे तो वो भाई पूरी आ जाएगी, उसका पैर और ऊपर से नीचे सब दिखेगा। उसको जूम कर लेंगे तो फोटो सिर्फ सिर्फ उसका चेहरा ही दिखेगा। तो ये हो गया एक तरीके से सुदूर संवेदन, मतलब कि दूर रहकर भी उसकी जानकारी प्राप्त कर लेना, ठीक ठीक, बिना उसको टच किए फिजिकली, ओके। तो इस प्रकार इसके बहुत सारे लाभ हैं, आप तैयार कर लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कृषि में रिमोट सेंसिंग की टिप्पणी लिखी, ये भी महत्वपूर्ण है। कृषि के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा यूज होने वाला रिमोट सेंसिंग, बहुत ज़्यादा इसका यूज है और बहुत ज़्यादा इसका आने वाले दिनों में यूज होने वाला, आप सभी अच्छे से समझ सकते हैं। टॉप लेवल का क्वेश्चन, जीआईएसपी डेटा के दो प्रकार बताइए, यहाँ पर प्रकार भी प्रस्तुत है, आप तैयार कर लीजिएगा। इसी तरह के और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिनको आपको तैयार तैयार कर लेना है। बाकी जो जो मैंने बताया उनको जरूर तैयार करेंगे तो आपको पूरी उम्मीद है मुझे आपको पूरी सफलता मिलेगी। ये इनमें दिए गए सारे क्वेश्चनों का उत्तर आप अच्छे तैयार करके जाते हैं, क्योंकि हमने क्वेश्चन आंसर दोनों आपको प्रोवाइड कर दिया। इतना कौन करेगा भाई बताओ, कौन करेगा? कोई नहीं करेगा। क्वेश्चन आंसर सब साथ में पीडीएफ भी आपको दे रहे हैं, और क्या चाहिए, ठीक है। और वही सारे क्वेश्चन आपको बता रहे हैं जो पिछले सालों में रिपीटेड है, इस बार आने की संभावना है। तो ये वीडियो अगर आप पूरा देख लिए हैं, अगर इनमें दिए गए क्वेश्चन तैयार कर लेते हैं तो पचहत्तर में से आपके कम से कम, ठीक है, करीब करीब चालीस से पचास नंबर तो पक्के हो जाएंगे, ठीक है, पचास से चालीस, चालीस से पचास पक्के, ठीक है। बाकी पीडीएफ आपको टेली व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। जय हिंद।